बिग बोस 15 में कल जहां पर नियू वाइल कार्ड एंट्रीजवी जिसमें रश्मी देशाई, देबुलीना, रितेश और राकी सावन नजर आ है जैसे ही ये चारो जन अंदर गए हर एक के बारे में वो बताते हुए नजर आ है कि आप बाहर से ऐसे दिख रहे हो वही पर शमीता शेटी कहीं ना कहीं बैक फूट में जाती नजर आए शमीता राजीव से ये कहती भी नजर आए कि मैं ट्राप होती नजर आ रही हूँ मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं आ रहा कि मेरे नागेटिव पॉइंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा नैशनल टेलिविजन पर उछाला जा रहा है मेरे में पॉजिटिव भी है लेकिन उस बात को किसी ने भी नहीं बताया नागेटिविटी ही बताई जा रहे है कि तुम डॉमिनेट करती हो तुम अपनी ही बाते मनवाती हो तो ये बात मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं आ रही और ये बात कहते ही राजीव ये कहते हुए नजर आते हैं कि हम है ना तुमारे साथ निशानत ये कहते हुए नजर आते हैं कि हम है ना तुमारे साथ लेकिन शमीता बहुत ही डीली हो जाती है जब ये चारो एंट्री करते हैं इवन रात को राकी के अज़मे रितेश भी ये बात करते हुए नजर आते हैं राकी सावन से कि शमिता ने कुछ नहीं का, शमिता इतने चुप क्यों हो गई राकी ने कहा कि आप बात करोगे तो वो बात करेगी आपको तो शमिता बहुत पसंद है तो आप जाकर क्यों बात नहीं करते लेकिन इसके पीछे का रीजन यही है कि उन्होंने शमिता ने यही कह दिया कि मुझे नहीं अच्छा लग रहा कि ये लोग आयें घर के अंदर साफ साफ जाहिर से बात है कि ये चारों गेम देख कर आए हैं और अब टारगिट किया जाएगा हर एक उस बंदे को हर एक उन कंटेस्टेंट को जिनको ये चार वाइकार एंट्रीज पसंद नहीं करती तो शमिता को एक सेंस आती है कि वो अब मेरे नेगेटिव पॉइंट्स को पूरा का पूरा उच्छानने की कोशिश करेंगे और वही चीज प्रोमो में भी दिखाई दी है कि देबोलीना बैरेक शमिता को इस बात के लिए टोकती है उस टास के दोरान जहां टास दिया जाता है कि आप लिटरली में डॉमिनेट करते हो शमिता भी उसके उपर शाउट करती नजर आती है अब तो यह आज के एपिसोड में देखते ही बनेगा आप कितने एकसाइटिट है इन वाल्ड कार्ट एंट्रीज के साथ क्या आप भी देखना चाहते हैं कि वाल्ड कार्ट एंट्रीज अब बिग बॉस 15 हाउज में क्या धमाका करते हैं क्या शमिता बैक फूट में चली जाएगी क्या शमिता का गेम स्लो हो जाएगा देखते हैं बिग बॉस 15 के हाउज में आप कमेंट जरूर कीजिएगा और ऐसी ही खबरों के लिए जुरे रहे हमारे चैनल के साथ